Hello friends, welcome again on Dhan Mantra channel. दोस्तों, आज की टैगलाइन आपने देखी, यस बैंक आखिर ये शेयर चलता क्यों नहीं। कई लोग फ्रस्ट्रेट हो गए और कई सोशल मीडिया पे मैंने देखा कि वहाँ जाकर गालियाँ लिखते हैं। दोस्तों, अभी तो आपको यस बैंक को गाली नहीं देनी चाहिए क्योंकि पूरे बाज़ार का ही माहौल ऐसा है। देखिए, शेयर मार्केट में आपको सभी को पता होगा कि इट्स अ गेम ऑफ वॉल्यूम। अगर बाज़ार में ख़रीदारी कम हो जाएंगे, चाहे वो सब्जी मार्केट में हो या कार के मार्केट में हो या शेयर मार्केट में हो, जब वॉल्यूम ड्राई हो जाएगा, अभी तो वॉल्यूम बहुत कम हो गया है, तो कोई शेयर कैसे बढ़ेगा। और सेंटिमेंट भी अगर आप देखेंगे तो बाज़ार का सेंटिमेंट इस समय नेगेटिव ही है। यूएस मार्केट से भी जो संकेत आ रहे हैं वो अच्छे नहीं है। वो तो आज यूएस का मार्केट बंद है, अगर वहाँ पे कोई डाउ फ्यूचर बहुत ज़्यादा नीचे दिखाता तो हो सकता है आज बाज़ार में और भी गिरावट आती। बैंक निफ्टी ने तो आपने देखा कि लास्ट में कुछ रिकवरी की है। सो दोस्तों, अभी जो यस बैंक के काउंटर पे जो भी बिहेवियर है वो एक नॉर्मल बिहेवियर है। देखिए, जो अभी सेबी का नॉर्मल न्यू नॉर्म आया है ट्रेडिंग का, मार्जिन ट्रेडिंग का, देखिए ये तो जनरल इन्वेस्टर के भले के लिए हुआ है। लेकिन क्या होता है कि आपको शॉर्ट टर्म में काफ़ी पेन दिखता है, क्योंकि कभी भी कोई नया सिस्टम आता है तो उसमें एडजस्टमेंट में थोड़ा टाइम लगता है। आज आपने देखा होगा कि यस बैंक में एक 5.81 लाख की ब्लॉक डील भी हुई थी चौदह रुपये बीस पैसे पे। देखिए, ब्लॉक डील जब होती है इसका मतलब किसी ने बेचा है तो किसी ने ख़रीदा भी है। तो चौदह रुपये बीस पैसे पे किसी ने एक अच्छी क्वांटिटी करीब छः लाख खरीदी है। देखिए, एक सिग्नल यस बैंक के लिए गलत था, क्योंकि आज जो थर्टी डेज़ का एसएमए था चौदह रुपये इक्कीस पैसे, उसकी इसने नीचे क्लोजिंग दी है। पाँच दिन का जो एसएमए है वो चौदह रुपये चालीस पैसे का है, दस दिन का है चौदह रुपये चौवन पैसे, बीस दिन का जो एसएमए है वो है चौदह रुपये संतानवे पैसे, और जो पचास दिन का एसएमए है वो है सत्रह रुपये तेईस पैसे। दोस्तों, मैंने आपको बोला था पिछले वीडियो में कि यस बैंक के काउंटर पे आपको सत्रह रुपये तेईस पैसे का लेवल देखना है। जब ये काउंटर इसके ऊपर बंद होगा और चार से पाँच दिन सस्टेन करेगा, तब ये मान के चलिए इसमें करीब पच्चीस से छब्बीस रुपये तक की चाल आ सकती है। देखिए दोस्तों, अभी यस बैंक जो है ओवर सोल्ड टेरिटरी में है और बोलिंजर बैंड से अगर आप इसको एनालिसिस करेंगे तो अपने लोअर रेंज के आसपास ट्रेड कर रहा है। दोस्तों, आज यस बैंक के काउंटर पे सिर्फ दस करोड़ की ट्रेडिंग हुई है, दस करोड़ वॉल्यूम हुआ है बी एस सी और एन एस सी मिला के। ये तो बहुत कम वॉल्यूम है।
मैंने तो इससे कम वॉल्यूम देखा ही नहीं था। और डिलीवरी जो है फोर्टी परसेंट की है, जो एक अच्छी डिलीवरी है। देखिए yes bank का काउंटर में जब सर्किट पे सर्किट लग रहा था, उस समय आपने देखा होगा कि पचास करोड़, साठ करोड़, सत्तर करोड़ इस टाइप के वॉल्यूम होते थे। तो अभी जो बाज़ार है देखिए उसमें थोड़ा सा वॉल्यूम ड्राई हो गया है और इसका इम्पैक्ट अच्छे अच्छे काउंटर्स में भी आ रहा है। तो दोस्तों टेंथ सितंबर is coming, तो मुझे तो नहीं लगता है कि कोई ब्रेकडाउन yes bank के स्टॉक में आ सकता है। आज भी आपने देखा होगा कि एक रिजिलियंस दिखा रहा था, लेकिन आपको कुछ लेवल वॉच करने हैं। देखिए अगर आप नीचे के लेवल में देखेंगे तो आपको पहले एक लेवल कल देखना पड़ेगा चौदह रुपये पाँच पैसे का। ये लेवल नहीं टूटना चाहिए, क्योंकि अगर ये लेवल टूटेगा तो हो सकता है आपको तेरह रुपये पचासी पैसे का प्राइस दिख जाए, और अगर तेरह पचासी का लेवल टूटा तो शायद आपको तेरह रुपये पैंसठ पैसे तक ये दिखा सकता है। देखिए एक वर्स्ट के सिनेरियो में ये शेयर तेरह रुपये साठ और तेरह रुपये पचास पैसे तक जा सकता है और वहीं से ये बाउंस बैक करेगा। कई जो मोरोन्स हैं या निगेटिव मॉन्गर्स हैं वो ये कहेंगे कि ग्यारह रुपये चला जाएगा। I can challenge it can never go to that level. अगर इसे उस लेवल पे जाना होता तो अभी तक चला गया होता। तो आपको ये टेंशन लेने की एकदम ज़रूरत नहीं है। देखिए दोस्तों, कल आपको ये लेवल वॉच करने पड़ेंगे चौदह रुपये पैंतालीस पैसे का। अगर इस लेवल पे ये आधा एक घंटा रुकता है तो फिर चौदह रुपये पैंसठ पैसे का लेवल आपको दिख सकता है। और तो दोस्तों, आज का वीडियो मैं बहुत लंबा नहीं करूँगा, क्योंकि कई लोगों के कमेंट सेक्शन में आ रहे थे कि सर कल का क्या है। देखिए आज भी बाज़ार कई लोग तो ये मान के चल रहे थे कि बहुत गिर जाएगा, लेकिन देखिए बाज़ार गिरा नहीं और आपने देखा होगा लास्ट वन आवर में काफ़ी इसने रिकवरी करी। कुछ बैंकों में रिकवरी आई थी, रिलायंस के शेयर में रिकवरी आई। तो मुझे लगता है कल मार्केट में थोड़ी रिकवरी आनी चाहिए। जो आज लेट आवर में रिकवरी आई उसका एक एक्सटेंशन दिखेगा। देखिए yes bank आपको एक अपॉर्चुनिटी दे रहा है कि हर लेवल पे आप इसको बाई करें, नीचे के लेवल जो भी मिल रहे हैं, और पैनिक में आने की एकदम ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों मैं इस वीडियो को यहीं समाप्त करना करना चाहूँगा। जो लोग इस वीडियो में इस चैनल पे नए आए हैं उसको सब्सक्राइब करें और एग्जिस्टिंग मेंबर से निवेदन है कि इसको जितना ज़्यादा लाइक करें। धन्यवाद। जय हिंद।